मनुष्य प्रजाती कैसे और कहां विक्सित हुई बिग बैंग 13.7 अरब साल पहले हुआ प्रित्वी 4.5 अरब साल पुरानी है और प्रित्वी पर जीवन 3.8 अरब साल पहले उत्पन हुआ शुरुवाती जीव सिंगल सेल वाले प्रोकेरियोटिक बैक्टिरिया थी मल्टी सेलुलर जीवन उसके एक अरब साल बाज शुरू हुआ और सिर्फ 57 करोड साल पहले ही ऐसे जीव विक्सित हुए जिने हम अपने आसपास देख सकते हैं इविल्यूशन के विशह में हमारी जानकारी फॉसिल से आती है 53 करोड साल पहले सबसे पहले आई एंथ्रोपॉद्स और उसके बाद आई मचलियां इसके बाद 475 मिलियन साल पहले पौधे आए जंगल 385 मिलियन साल पहले बने डाइनसोर्स 230 से 65 मिलियन साल पहले हुआ करते थे मैमल्स यानि स्तंधारी 22 करोड साल पहले आए और सिर्फ 2 लाग साल पहले हम यानि होमो सेपियन्स विक्सित हुए लगबग 65 मिलियन साल पहले लेट क्रिटेशियस काल में एक मास एक्स्टिंशन हुआ जिसमें 3-4 प्लांट और अनिमल लाइफ नश्ट हुगई जिसमें डाइनसोर्स भी शामिल थे इस काल में मैमल्स तो मौझूद थे लेकिन वे ज़ादा तर छोटे-छोटे रोडेंट्स जैसे जानवर थे अब जो जानवर बज गए उनमें अडाप्टिव रेडियेशन की प्रक्रिया से बहुत सारी नई स्पीसीज उरिजनेट हुई इस काल में मैमल्स का एवल्यूशन भी बहुत तेजी से हुआ पहले प्राइमेट्स जिने प्रोटो प्राइमेट्स कहते थे अपियर हुए इन फर्स प्राइमेट्स को देखिए ये गिलहरियों की तरहां लगते हैं माना जाता है कि ये अधिकतर पेड़ों पर रहते थे फॉसिल से पता चलता है कि प्रोटो प्राइमेट्स के हाथ और पैर चीजों को पकड़ने में सक्षम थे लेकिन इनकी आँखें सिर के साइट पर थी यानि विजन स्टीरियोस्कोपिक नहीं थी इयोसीन इपॉक में 55-34 मिलियन साल पहले बंदर जैसे प्राइमेट्स अपियर हुए इनकी आँखें सर में आगे की तरफ थी इसी काल में प्राइमेट्स के सर के अंदर एक महत्वपूर्ण इवल्यूशनरी बदलाव हुआ इनकी स्पाइनल कॉंट को मस्दिस से जोडने वाला छेद जिसे फोरमेन मैगनम कहते हैं उस कल के पिछले हिस्से के बेज से सेंटर की तरफ शिफ्ट होने लगा यानि की अरली प्राइमेट्स अब सीधे खड़े होकर चलने की तरफ अग्रसर हो रहे थी हायर प्राइमेट्स ओलीगोसीन इपॉक में 34 से 23 मिलियन साल पहले अपियर हुए इस काल में गलोबल कूलिंग हुई घास के मैदान बढ़ने लगे और जंगल घटने लगे ऐसे जानवर इवॉल्व होने लगे जो खुले मैदान में रहने के लिए उप्योग थे परिणामस्वरो बहुत सारे दूसरे जानवरों को खाने वाली स्पीसीज अपियर हुए मनुष्य वंच एप से 7 मिलियन साल पहले अलग हुआ परंतु एक अनुमान के अनुसार ऐसा 13 मिलियन साल पहले हुआ औस्ट्रेलो पिथिकस हमारे वंच के सबसे पहले सीधे चलने वाले जीव थे इस बात को सपोर्ट करने के लिए हमारे पास हड्डियों के फॉसिल्स मौजूद है सबसे फेमस है लूसी जिससे हमारा 40 प्रतिशत फीमेल स्कैलोवाइन मिलता है वो 32 लाग साल पुरानी है औस्ट्रेलो पिथिकस से इवॉल हुए होमो जेनस यूमन्स और होमो सेपियन्स का संबंद होमो जेनस से ही है होमो जेनस का सबसे पुराना फॉसिल 28 लाग साल पुराना है शुरुवाती होमो स्पीसीज जैसे की होमो हेबिलियस और होमो एरेक्टस दो पैरों पर चलते थे जैसे की लूसील जैसे की आप देख सकते हैं की सटीक डेट्स का पता लगाना एक मुश्किल काम है सही डेट्स हमेशा से वाद विबात का विशे रही है होमो अर्गैस्टर्ज अफ्रीका को छोड़ कर छोटी अबादियों में एशिया में आ बसे यह तुर्की से लेकर चायना तक फैले यहां नए वातावरन में होमो एरेक्टस इवॉल्फ हुए होमो एरेक्टस होमो सेपियन से जादा बड़े और बलिश थे लेकिन 30,000 साल पहले वे लुप्त हो गए जबकि होमो सेपियन्स बच गए हाला कि होमो की अन्य स्पीसीज काफी पहले ही अफ्रीका छोड़ चुकी थी लेकिन 60,000 साल पहले ही मौडरन होमो सेपियन ने अफ्रीका छोड़ा और विश्व के दूसरे हिस्सों में फैलने लगे हमारे पास इस बात के जेनेटिक और फॉसिल सबूत मौजूद है हमारे पूरवज नियंडर्थॉल और होमो जेनेस की दूसरी स्पीशीज के साथ प्रजनन करते रहे वज्ञानिक हुमन्स की 15 से 20 स्पीशीज होने का दावा करते हैं पर इस तथ्य पर सब सहमत नहीं है नियंडर्थॉल तीस हजार साल पहले आई सेज में भोजन की कमी के कारण लुप्थ हो गए होमो फ्लोरियंसिस बारा हजार साल पहले लुप्थ हुए इन्हें हॉबिट्स भी कहा जाता है पिछले एक लाग साल में जटिल भाषा सद्सकृती और क्रिशी विक्सित हुई इन जटिल घटना क्रमों के परिणाम स्वरूप ही होमो सेपियन्स बचे रहे और दूसरी होमो स्पीसीज लुप्थ हो गई इसका अर्थ ये नहीं कि जो लुप्थ हो गए वो अज़ारों का प्रयोग नहीं करते थे या उनके पास कम्युनिकेशन के जरिये नहीं थे लेकिन हमारे पूरवज अधिक विक्सित थे इसलिए वे वातावरण जनित बाधाउं से लड़ सके जैसे की आई सेज इस वीडियो में हमने जाना कि 7 से 13 मिलियन साल पहले होमो की बहुत सारी स्पीशीज हमारे कौमन पूरवजों एप से विक्सित हुई और सिर्फ 12,000 साल पहले दूसरी होमो स्पीशीज पृत्वी पर हमारे साथ रह रही थी